नमस्कार, क्रांती ओरेसा में आपका स्वागत है गर्मियों के दिन थे, एक मैदान में एक टिड़ा अपनी ही मस्ती में जूम जूम कर गाना गा रहा था तब ही उधर से एक चीटी गुजरी, वो ही एक मक्के का दाना उठा कर अपने घर ले जा रही थी तिड़े ने उसे बुलाया और कहा, चीटी रानी, चीटी रानी, कहा जा रही हो इतना अच्छा मौसम है, आओ बाते करें, मस्ती करें चीटी ने कहा, तिड़े भाई, मैं सर्दियों के लिए भोजने कथा कर रही हूँ बहुत काम पड़ा है, मुझीक शमा कर दोए में बैठ नहीं सकती तिड़े ने फिर कहा, अरे, सर्दियों की चिंता क्यूं करती हो अभी तो सर्दी आने में बहुत देर है, पर चीटी मुस्करा कर चलती रही उसे अपना काम पोड़ा करना था, शीग रही सर्दियां आ गई तिड़े के पास खाने के लिए कुछ नहीं था जबकि चीटी अपने एकठे की अनाज को आराम से बैठ कर खा रही थी तिड़े को अब आभास हुआ कि कथिन दिनों के लिए उसे भी पहले से ही त्यारी कर लेनी चाहिए थी